हलो दोस्तों कैसे हो आप सब लोग माशली हरबल आपका एक बर विर्ट से स्वागत करता है दोस्तों जो मोटापा होता है वो श्रीर की समस्याओं की चड़ बन जाता है उससे दोस्तों आपको हाई बलर प्रेशर मधु में हार्ट प्रॉब्लम्स मित अन्य बिमारिया हो सकती हैं और यह बिमारी या कोई आम बिमारी निया जिन्दकी भर आपके स्रीर का हिस्सा बन जाती हैं जिसके कारण आपको दवाईयों के ब्रोसे अपनी जिन्दिय की गाड़ी चलानी पड़ती हैं दोस्तों अगर आप भी ऐसी किसी समस्या के शिकार हो तो डॉक्टर के पास गए होंगे लेकिन डॉक्टर ने सबसे पहले आपको यही कहा होगा कि किसी भी तरीके से आप अपना वजन कम कीजिए दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप अपना कैसे वजन कम कर सकते हो कैसी आपने आपको 65 की उमर में भी 25 की उमर की ताजकी तो दोस्तों वीडियो को लास तक देखना बिल्कुल भी स्किप मत करना और साथ ही साथ ही वाचली हर्बर को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि आसी जानकारी वाली वीडियो आप तक पहुंच वाएं दोस्तों सौम जो होती है उसमें एंटी इंफ्रामेंटरी, विटामिन सी, पोटाशियम, मैगनीज, आईरन, फॉलेट, फाइबर और एंटी उक्सिदेंट्स में अन्य गुर पाये जाते हैं दोस्तों प्रते दिन अगर आप सुबा खाले बेट सौम का सेवन करते हो तो मोटापे से तो मुक्ती मिल जाती है साथ ही साथ इसे पीने से आपको भूप भी कम लगती है क्योंकि इसमें मोजूद फाइबर मोटापा को कम करने में कारगर होता है और आपकी इम्मिनोटी को भी बढ़ाता है क्योंकि इसमें विटामिन C की मातरा बहुत अत्यधिक होती है जो रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाती है दोस्तो अगर आप सोंप का पानी सोबा घाले पेट पीते हो तो आपको बार बार बिशाप लग सकता है जिसके जरीश रीर में मोजूद विशैले ततों बहार निकलाती है दोस्तो साथ ही साथ सोंप के पानी से आप पेट के कई विकारदूर हो जाते हैं जिससे कि अपट सूजन, पेट फूलना, गैस बनना कब जादी समस्याओं से निजात मिल जाती है दोस्तो इसमें पाई जाने वाली एंटि उक्सिदेंट फाइबर और विटामिन सी की मात्रा के कारणी हार्ट के पेशेंट के लिए बहुत जादा लाबदायक होता है मतलब अगर आप हार्ट पेशेंट हो तो आपके लिए ये बहुत ही जादा बैनिफिशल होता है सूजन का पानी दोस्तो सूजन के पानी के अंदर पटाश्यम की मात्रा बहुत एद्यद्य होती है जिसकी वज़े से दिमाग सही तरीके से काम करता है और इसके पानी पीने से हम डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम से भी दूर रहते हैं दोसो मूँ की बद्बू तो बहुत ही बुरी होती है जब हमारे मूँ से बद्बू आती तो हमारे आसबास की लोग भी हमसे भागने लगते हैं तो अगर आप सौंप के पानी को बाल कर उसके पानी से ग्रारे करोगे तो मसूडों में जो इंफ्यक्शन होता है वो भी दूर हो सकता है और आपके मुह से बद्भू भी नहीं आएगी साथ ही साथ मुह से जुड़ी अन्य बिमारिया में ठीक हो जाएगी दोसो ये तो थे सौंप के पानी पीने के फायदे लेकिन इस नीचर निस प्रक्ति में हमें जो भी अच्छी चीज़े दी है उनकी सकारात्मक के साथ नकारात्मक प्रभाब भी होते हैं दोसो कोई भी चीज है उसके अगर सही मात्रा नहीं ली जाए तो आपने दूस प्रभा कर दीजिए और दोस्तों मिलते हैं कले कैसी नहीं जानकारी के साथ अब तक के लिए धन्यावाद